हाई फेंट्स मानी में का टू-307 में आपका बड़े दिल चुस होगत है आज हम बात करने वाले सोजलान एनर्जी के बारे में पाच परसेंट आपर सर्किट में जाके लॉक हुआ है और जब से यह स्टॉक में आपका एक क्यू आई पी आया हुआ है तो तब से आपका फंड रेज हुआ है रुद्धं कनोर का बारीज है दो हजर करोर का तो उसी के साथ से अब को एक अच्छा वासा तैजी देखने को मिला उसके बाद भी एक अच्छा का थे जिगने को मिला मार्केट के अब चैनलेशंस देखा जे तो 24bb 3,296 करोर के आसपास है और साथी साथ जो आर्टिकल निकल के आया है देख सकते हो कि फोर्थ स्टेट सेशन अपका भोलाटिल्टी के रहते हुए भी आपका 9% स्टॉक ने अपका रिटन दे चुका है स्टॉक नाया 52 विक हाई जो है 22 20.80 यह 25 जुलाई को बनाया था और अभ करूप किया था की वाई पी जो लगबग लगबग फांड रेज होगा 200 करूर का 2000 करूर का तो हाजर करूर का फंड रेज हुआ है और उसी के साथ साथ अपका एक अच्छा खासा क्वालिफाइड इंस्ट्यूशनल प्लेस्मेंट हुआ है जो आपका अपर सर्कीट में लेक किया जा रहा है वोलाटरिटी रहने के बाद भी इनर्जी स्टॉक में जंप देखने को मिला है अभी अगर आपका 20.80 को स्टॉक आपका ब्रेक कर देता है तो एक अच्छा खासा 24 रुपे कर टार्गेट रहेगा नियर्टम में और यह जो फंड रेज हुआ है यह सेलिंग जो पॉफिट है वह अपका 2433 करोड का हुआ है यार यार क्वाटर में और नेट रेविन्यू में अच्छा खासा आपका थोरा सा गिरावत देखने को मिला है और बाकी आपका इन्योवेल एनर्जी सल्यूशन है जो ग्रीन एनर्जी के और इंफरस्ट्रक्चर किया है और देख लेते के शेयर के चार्ट में जैसे कि आपको देखने को मिल रहा है अब सपोर्ट बन चुका है 18.95 सुजलन एनर्जी के लिए एक बहुत बड़ा सपोर्ट का काम कर रहा है और साथी साथ 20.80 को क्रॉस करते ही एक एक रेजिस्टेंस है जो 25 जुलाई को इसको करते ही आपका 24 का टार्गेट देखने को मिलेगा स्टॉक में तो देख सकते हो के एक अच्छा खास बाउंस और सपोर्ट भी बताया गया है 18.95 वीडियो इन्फोर्मेशन अगर अच्छा लगे तो सब्सक्राइब कर लो आपी का चनल है बानी मेंकर 2307 थैंक्स पर व